Bihar board class tenth physics के प्रकाश के अपवर्तन से 20 ऐसे प्रश्न जिससे ही हर बार पूछा जाता है क्वेश्चन, ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आज इस वीडियो में लोग देखने वाले हैं, जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, हर बार इसी बीच में से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, उससे पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ताकि इस प्रकार आने वाले और सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव हर चैप्टर वाइज आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं प्रकाश का अपवर्तन का पहला क्वेश्चन। यहाँ पर देख रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन है, किसी माध्यम के अपवर्तनांक म्यू का मान होता है। तो फ्रेंड्स क्या होता है, म्यू का मान जो होता है साइन आई बटे साइन are होता है, अर्थात बी ऑप्शन जो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसे स्नेल का नियम भी कहा जाता है, क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जाता है, इसे स्नेल का नियम भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा कि स्नेल का नियम पूछे तो भी साइन बट साइन आई बटे साइन are, या फिर प्रकाश के अपवर्तनांक पूछे तो भी साइन आई बटे साइन are होता है। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं साइन आई या फिर साइन are क्या है। तो यहाँ पे साइन आई जो है यहाँ पे आपतन कोण है, ठीक है, यहाँ पे ये जो है आपतन कोण हो जाएगा और ये साइन are जो है ये अपवर्तन कोण है, ठीक है। I hope आप लोग समझ गए होंगे अच्छी तरह से। चलिए आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन। अवतल लेंस में आवर्धन एम बराबर होता है, क्या होता है, यहाँ पर देखिए अवतल लेंस की बात हो रही है तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस में हो जाएगा वी बटे यू हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पर जो है डी करेक्ट हो जाएगा एकदम। आप लोग ध्यान रखिएगा माइनस we बटे यू जो होता है ये दर्पण में होता है, ठीक है, ये अवतल दर्पण में होता है। तो आप लोग ये दोनों बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन वैसे यहाँ पे दर्पण या फिर लेंस दोनों में से एक एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, एक न एक रहता है और पूछा ही जाता है। चलिए आगे बात करते हैं तीन नंबर क्वेश्चन, टू डी क्षमता वाले लेंस की फोकस अंतर क्या होता है। दोस्तों यहाँ पे क्षमता का इंग्लिश होता है पावर, अर्थात पी, पी बराबर कितना डायोप्टर, यानी टू डायोप्टर दिया हुआ है क्षमता। ध्यान से आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर जो आंसर पचास सेंटीमीटर हो जाएगा, या जो कि सेंटीमीटर में है। निकालने की बात यहाँ पर डी हो जाएगा। यहाँ पर आपको कैसे निकाला जाता है सब्जेक्टिव भी रहता है इस प्रकार का क्वेश्चन, तो समझ लीजिए यहाँ पे प्रोसेस। यहाँ पे क्षमता दिया हुआ है पी बराबर दो डायोप्टर, फोकसांतर मतलब होता है फोकस, जिसको स्मॉल एफ कहते हैं, अर्थात एफ बराबर आपको निकालना है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा पी बराबर सूत्र जो होता है यहाँ पे एक सौ बट्टे एफ होता है, फोकस दूरी होता है, अर्थात यहाँ पर एक सौ इसलिए लेंगे चूँकि सेंटीमीटर में आंसर इसलिए। अब एक सौ आप लोग ऊपर रख सकते हैं, यहाँ पे डायोप्टर, यहाँ पर पी की जगह पर यहाँ हम लोग दो डायोप्टर लिख देंगे और नीचे क्या हो जाएगा एफ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एफ इधर आएगा, यहाँ पे बट्टे लगाने के बाद तो क्या हो जाएगा एक सौ बट्टे आपका दो हो जाएगा, ठीक है। और दो से काटने के बाद आपका पचास सेंटीमीटर यहाँ पे निकल जाएगा। इसे आप ये फॉर्मूला से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे जो फॉर्मूला आपके सामने है इससे आप लोग सॉल्व कर सकते हैं आसानी से क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन जो है आप लोग को सब्जेक्टिव भी आप लोग को पूछा ही जाता है क्वेश्चन, तो इसके लिए ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग सेकंड थर्ड क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे फोर्थ नंबर क्वेश्चन। चार नंबर क्वेश्चन है, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी। तो दोस्तों एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता एक डायोप्टर ही होगा। राइट आंसर यहाँ पर बी जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा बी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आप लोग समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन। पाँच नंबर क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस होता है, कैसा होता है? तो उत्तल लेंस का मतलब होता है उसका बीच का भाग मोटा नहीं उठा हुआ रहता है, तो उसको कहते हैं उत्तल लेंस। अर्थात सी ऑप्शन जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि किनारे की अपेक्षा बीच का भाग जो है मोटा होता है या फिर उठा हुआ होता है उत्तल लेंस। जैसे कि ऐसा आकृति होता है, आप लोग पता होगा, इस प्रकार का आकृति होता है उत्तल लेंस का। चलिए आई होप आप लोग समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं छह नंबर क्वेश्चन, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है? दोस्तों ध्यान रखिएगा, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है? तो यहाँ पे मैं अगर आपको बता दूं कि यहाँ पे तीन है, जो कि आप लोग दिमाग में बिल्कुल गलत उठ रहा होगा, अर्थात यहाँ पे बी जो है बिल्कुल करेक्ट होगा, दो होगा। चलिए समझ गए होंगे, दो होगा। प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम? दो नियम है। परावर्तन का भी कितने नियम है? तो दो ही नियम है, ध्यान रखिएगा। चलिए सात नंबर, किस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है? यहाँ पे लेंस की बात हो रही है, किस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है? तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा वो हो जाएगा लेंस अवतल हो जाएगा, अवतल के द्वारा ही सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। आप लोग समझ गए होंगे। और यहाँ पे उत्तल के द्वारा होता है काल्पनिक और वास्तविक दोनों बनता है। बाईफोकल का मतलब ही उत्तल लेंस ही होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। बाईफोकल हो या फिर उत्तल, इसी का नाम होता है। इसमें जो है प्रतिबिंब वास्तविक और काल्पनिक दोनों बनता है। दोस्तों भागेगा नहीं, वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, सारा प्रोसेस आपको समझाते हुए चलेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा जरूर बन सकता है, बट ये आपको सारा चीज़ समझा देंगे। देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है। किसी बिंब का वास्तविक तथा समान आकार का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखेंगे? तो टू एफ पर रखेंगे, अर्थात फोकस दूरी के दोगुना पर, टू एफ पर रखेंगे। ये देखिए फोकस दूरी का दोगुना हो गया है, ठीक है, यानी थ्री एफ करेंगे तो तीन गुना हो गया, अर्थात यहाँ पर जो है टू एफ दोगुना मतलब दोगुना टू एफ पर रखेंगे। चलिए समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, नौ नंबर क्वेश्चन है, किसी शब्दकोश में दिए गए अक्षरों को पढ़ते समय आप कौन सा लेंस पसंद करेंगे? तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन काफ़ी जो है यहाँ पे फंसाया हुआ है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस का उपयोग करेंगे। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन पर काफ़ी बार जो होते हैं डाउट में होते हैं लोग, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं दस नंबर क्वेश्चन। दस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं होता है? तो सिंपल सी बात, मिट्टी जो है लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं होता, अर्थात सॉइल जो है इसका प्रयोग जो है नहीं किया जाता है लेंस बनाने में। ये सिंपल सी बात आप लोग भी समझ रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन। मात्र बीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो जिससे ही आपको इस चैप्टर से इसी बीस में से आपको हर बार पूछा गया और पूछा जाता है। दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर एक प्रकाश की किरण लंबवत आपतित होती है तो अपवर्तन कोण का मान क्या होगा? शून्य डिग्री हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए ये जो है आपका कोई ग्लास या फिर स्लेब है, इस पर प्रकाश की किरण आपतित होती है लंबवत यानी सीधा, तो सीधे निकल जाएगा, साथ यहाँ पर जीरो डिग्री कोण बनता है। अपवर्तन कोण के साथ जो है इसका अपवर्तन कोण बनता ही नहीं, इसलिए जीरो हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पर ए जो है बिल्कुल करेक्ट है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए बारह नंबर, यदि आपतन कोण आई तथा अपवर्तन कोण आर हो तो कोणीय विचलन मान होता है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कोणीय विचलन मान कहते किसको हैं? तो आपतित किरण और आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच के कोण को। यहाँ पे ध्यान रखिएगा आपतित किरण, ठीक है, आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच बने कोण को विचलन कोण कहते हैं, जिसको डेल्टा से सूचित करते हैं, इसको डेल्टा पढ़ते हैं, ठीक है, इसको डेल्टा पढ़ा जाता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका बी जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे तेरह नंबर क्वेश्चन, यदि हवा के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक 1.5 हो तो कांच के सापेक्ष हवा का अपवर्तनांक कितना होगा? तो इसको आप लोग यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसको सॉल्व आपको नहीं बता रहा हूँ यहाँ पे, चूंकि इसका जो सॉल्व थोड़ा लंबा हो जाता है प्रोसेस, जो कि यहाँ पे स्पेस नहीं है। फिर आपको अगले वीडियो में जो इसका सब्जेक्टिव जो लेकर आएंगे तो वहाँ पे आप लोग को अच्छे ढंग से सॉल्व कर देंगे इस क्वेश्चन को, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे चौदह नंबर क्वेश्चन है, सूर्यास्त के समय क्षितिज के नीचे चले जाने पर सूर्य कुछ समय तक दिखाई देता है, इसका कारण क्या है? प्रकाश का अपवर्तन है, इसका कारण है प्रकाश का अपवर्तन, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल करेक्ट होगा, रिफ्रैक्शन। जब सूर्य भगवान जो होते हैं अस्त हो जाते हैं, यानी डूब जाने के बाद भी कुछ दर पल के लिए वो दिखाई पड़ते रहते हैं, बट वो होते हैं वास्तविक रूप से वो अस्त हो चुके रहते हैं। जैसे सुबह में क्या होते हैं, यानी उदय होने से दो मिनट पहले ही दिखाई देने लगते हैं, ये अपवर्तन के कारण होता है। यहाँ पे बात करते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कुछ इसी प्रकार कि 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले लेंस की क्षमता क्या होगा। यहाँ पर देखिए फोकस दूरी कितना है, 20 सेंटीमीटर है, यहाँ पर 20 सेंटीमीटर में दिया हुआ है। तो आप लोग को सूत्र बताए थे पी बराबर क्या था, एक सौ बट्टे एफ बताए थे, 20 सेंटीमीटर तो 20 सेंटीमीटर एफ में बीस पाँच छः सौ हो जाएगा, अर्थात पी बराबर क्या हो जाएगा, पाँच डायोप्टर हो जाएगा। अर्थात यहाँ पर फोकस दूरी प्लस में था तो ये भी प्लस में हो जाएगा, अर्थात यहाँ पे प्लस पाँच डायोप्टर हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, ठीक है, प्लस पाँच डायोप्टर हो जाएगा। चलिए नहीं समझे तो एक बार और समझ लीजिए आप। यहाँ पर पी बराबर सूत्र आप लोग क्या बताए थे कि एक सौ बट्टा एफ होता है, ठीक है, फोकस दूरी। तो यहाँ पर जो है पी आप पी बराबर एक सौ तो लिख देंगे, यहाँ पे फोकस दूरी कितना आपका बीस सेंटीमीटर है, तो बीस सेंटीमीटर है तो बीस, बीस पाँच छः सौ, अर्थात पाँच डायोप्टर हो जाएगा। चलिए अब अच्छे तरह समझ गए होंगे। सोलह नंबर क्वेश्चन बात करते हैं, यदि उत्तल लेंस के सामने वस्तु टू एफ पर रखा रखी जाए तब उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, टू एफ पर ही बनेगा, ध्यान रखिएगा। वस्तु को जब टू एफ पर रखा जाएगा, ये एक ही स्थिति में होता है कि वस्तु को जब टू एफ पर रखते हैं तो टू एफ पर ही उसका प्रतिबिंब बनता है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे सत्रह नंबर क्वेश्चन, सरल सूक्ष्मदर्शी किसका में किसका उपयोग होता है? ध्यान रखिएगा माइक्रोस्कोप हो या फिर सूक्ष्मदर्शी हो, उसमें जो है हमेशा उत्तल लेंस का उपयोग होता है। दर्पण मत मारिएगा, यहाँ पे दर्पण भी दे चुका है, हर बार में गड़बड़ मत करिएगा, तो उत्तल लेंस हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे अठारह नंबर क्वेश्चन बात करते हैं कि किस लेंस द्वारा केवल काल्पनिक या आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो दोस्तों किस लेंस द्वारा केवल काल्पनिक या फिर आभासी एक ही बात होता है, तो वो अवतल लेंस के द्वारा बनता है। राइट आंसर ए हो जाएगा। ध्यान रखिएगा एक बात इंपॉर्टेंट, अवतल लेंस को अपसारी लेंस भी कहा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है अपसारी। और उत्तल लेंस को अभिसारी भी कहा जाता है, अभिसारी भी कहा जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है किसमें होती है? तो शून्य में या फिर वायु में होती है। कितना होता है? तो तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है शून्य या फिर निर्वात में प्रकाश की चाल। ध्यान रखिएगा, ठीक है, यहाँ पे शून्य या निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है कि स्नेल के नियम के अनुसार होता है, क्या होता है? म्यू बराबर साइन आई बटे साइन आर होता है। आप लोगों को पहले भी बता चुके हैं फर्स्ट क्वेश्चन में भी, म्यू बराबर साइन आई बटे साइन आर होता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, इसी प्रकार आपको आगे भी हर सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव देते रहते हैं और मिलते रहेगा, मिलता रहेगा। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।